दिल्ली में एशिया की सबसे बड़ी अनाधिकृत कॉलोनी संगम विहार इस बात का जीता जागता उदाहरण है कि कैसे बढ़ती आबादी सीमित कुदरती संसाधनों पर दबाव डालती है। कॉलोनी पांच वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है और इसकी आबादी करीब 12 लाख है। यहाँ जमीन के नीचे पानी बहुत नीचे चला गया है। कई ब्लॉकों में सीवर लाइन नहीं है और अक्सर सीवेज सड़कों पर फैल जाता है।
इस टाइम जो पानी की पोजीशन है, कम से कम ढाई महीना तीन महीने में पानी आता है। पच्चीस गज का अगर प्लाट किसी का है तो वो पांच टंकी हजार हजार की रखेगा वो, उसके बाद ही पानी उसको तीन महीने ढाई महीने दो महीने इससे कम में नहीं मिलता। नालियों में पानी भरा पड़ा है, थोड़ा सी अगर बरसात हो गई, नाली जाम हो गई, पूरा रोड एकदम से जो है मतलब कोई निकल नहीं सकता।
संयुक्त राष्ट्र के मुताबिक भारत पहले ही दुनिया का सबसे ज्यादा आबादी वाला देश बन चुका है या इस महीने के आखिर तक बनने वाला है। संगम विहार के निवासियों का कहना है कि असोला वन्यजीव अभ्यारण्य के घने जंगलों से सटे इलाके के कब्रिस्तान में जगह कम पड़ रही है।
असल में क्या है ना, इंडिया की पॉपुलेशन ज़बरदस्त तेज़ी से बढ़ रही है और खासकर हमारे संगम विहार में एशिया की सबसे बड़ी कॉलोनी है जो 20 किलोमीटर के अंतर्गत आती है। तो यहाँ पे जो है ना कब्रिस्तान में इतनी जगह कम पड़ रही है आने वाले टाइम के लिए कि हमें एक और विकट समस्या खड़ी हो जाएगी। एक तो फैसिलिटी के नाम पे कुछ नहीं है, शेड नहीं, बिजली नहीं, पानी नहीं। पानी की तो बहुत समस्या है। आप जानते हैं कि अंतिम संस्कार करने के बाद में हाथ वगैरह धोने के लिए पानी चाहिए ही चाहिए, तो पानी की तो बहुत बड़ी समस्या है।
जानकारों का कहना है कि बड़ी आबादी की वजह से प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव पहले से ही ज्यादा है, भविष्य में ये और भी बढ़ जाएगा।
अब इंडिया में भी धीरे धीरे हम उसी जगह जा रहे हैं कि ज़्यादातर ज़मीन अर्बन सिटीज़ से ले ली गई है और अर्बन सिटीज़ की इकोलॉजी और वाइल्ड लाइफ की ज़्यादा कुछ जानकारी या स्टडीज़ हुई नहीं है। तो आगे आगे जैसे जैसे पोल्यूशन पॉपुलेशन बढ़ेगा वैसे वैसे पोल्यूशन, हमारा resource crunch, ground water depletion, ये सब और सिवियर होता रहेगा।
आमतौर पर हम दिल्ली में जो लोग आ रहे हैं, तो दिल्ली के अंदर जो लोग आ रहे हैं उसमें जैसे वेस्ट मैनेजमेंट है, तो अब जब ज़्यादा लोग आएंगे तो ज़्यादा पैदा होगा, उसको कैसे और बेहतर बनाया जाए उसके लिए फोकस तरीके से अब काम शुरू हुआ है।
दिल्ली सरकार का कहना है कि वो सतत विकास के लिए प्रतिबद्ध है। हालांकि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में जनसंख्या दो करोड़ तीस लाख से ज्यादा होने और रोजगार की तलाश में लोगों के लगातार दिल्ली आने से सीमित कुदरती संसाधनों और बढ़ती मांग के बीच संतुलन बनाए रखना आसान नहीं होगा।